मेरा नाम नितिस कुमारा है हम पिछली बार बताए थे लेंध मसीन के बारे में लेंध मसीन आए हम आपको दिखाते हैं लेंध मसीन दिखता कैसा है यह जो दोस्तों पीछे में जो मसीन है इसे लेंध मसीन काते हैं इसके बारे में हम लेंध मसीन पंजाबी में खराद मसीन भ इतना गलत कैसे हो सकता है यह जो दोस्तों आगे में लगा हुआ इसे चोक कते हैं थ्रीजा चोक होता है या फोर्जा चोक होता है इसमें दोस्तों फसाया जाता यह इसके बाद कोई रेती होता है जिससे यह कट किया जाता है यह जो आपको नीचे में दिखाई पर रहा है इसे बेड कहते हैं जिसे लेंद इनके नीचे मेंबेड होता है जो कुरा इुळा जो गिरता है इनके नीचे यहां के गिरता यह देख सकते आफ इसमें अभी काशच वगरा रखे हुए हैं यह जो दोस्तों आपके सौमने टूल लगा हुआ होता है इसको ड्राइव करते हैं इसको ऐसे घुमाने से आगे पीछे हुआ होता है यह देख सकते हैं आप इसको ऐसे घुमाने से आगे होता है यह देखिए इसको इस तरह से घुमाने से आगे जाता अगर इसको बेक साइड गुमाईएगा तो पीछे गुमता है यह जो सामने लिखा हुआ होता है इसको कई से कितनों एमपेर यह सब क्या देखना पड़ रहा है अच्छा है मैं अंधा हूँ चलाना है कौन सा टूल यूज करना है और इधर जो लिखा होता है द 245 यह जल्दी बोल कल सुबह पनवेल निकलना है यह मतलब एमपेर के हिसाब से चलाना पड़ता है यह आप देख सकते हैं यह जो सामने लगा हुआ इसमें जो होल है इसमें यह ऐसे फिट किया जाता है कैसी अपमांदर बढ़ते गरार होता यह स्लीन है यह लोना तंग जा जाता है आप देख सकते हैं यह टूल है कोई लेंद मसीन आप देख सकते हैं पूरी तरह से ऐसा दिखता है यह दोस्तों लेंद मसीन का मोटर है यह एमपायर है इधर से ही ओन होता लेंद मसीन आप अच्छी तरह से देख सकते हैं लेंद मसीन कितनो